तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मकर संक्रांति और लोहड़ी स्पेशल ये तिल के लड्डू बनाने की रेसिपी। तिल के लड्डू तो सभी बनाते हैं और ये ठंड में तो इनको बनाया ही जाता है। साथ में ठंड में तिल खाने से शरीर जो है वो बहुत ही गर्म रहता है। तो तिल को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे लिए है तिल। तो हमने यहाँ पर एक किलो का पैकेट प्लस साथ में हमने आधा किलो का पैकेट इसके अंदर तिल लिया है। अब इसके बाद में हमने यहाँ पे कढ़ाई ली है, इसके अंदर हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे तिल को। तो हमने सभी तिल को इसके अंदर डाल दिया है और लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम तिल को यहाँ पे भून लेंगे। तिल को हम यहाँ पे हल्का सा ही भुनेंगे। ये पाँच से छः मिनट के अंदर हल्का सा जो है इसके अंदर रंग जो है इसका चेंज होने लग जाता है। तो आप देख सकते हैं इसका थोड़ा सा कलर जो है वो स्लाइटली चेंज होने लग गया है, ये देखिए। तो इसी तरीके से इसका जो कलर है ये दो मिनट के अंदर अभी चेंज होता जाएगा, आप देख सकते हैं। अब तिल जो है वो तैयार हो चुके हैं। तो इस स्टेज पे हम यहाँ पे तिल को निकाल देंगे अलग बर्तन में। यहाँ पे हम लेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। तो हमने यहाँ पर बादाम और किशमिश ली है। तो इसके बाद में हम दोनों को यहाँ पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तिल को हमने अलग से निकाल लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों चीज़ों को हमने ड्राई रोस्ट कर लिया है। साथ में हमने यहाँ पे काजू लिए हैं जिसको हम ड्राई रोस्ट नहीं करेंगे। इसके बाद में हमने यहाँ पे लिया है मावा, या इसको हम खोया बोलते हैं। तो हमने यहाँ पे आधा किलो के करीब लिया है खोया। इसके हमने यहाँ पे छोटे-छोटे पीसेस कर लिए, जिससे इसे यहाँ पर हमें पिघलाने में ये बहुत ही आसानी होगी। तो हमने इसको भी लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रखा है। इसके बाद में ये तो हमने यहाँ पर जो हमारे बादाम, किशमिश और काजू है उसको हमने हल्का सा ब्लेंड कर दिया। हम ज़्यादा उसको पीसेंगे नहीं, सिर्फ दरदरा करना है। इसके बाद में जो हमारा मावा था वो पिघल चुका है। तो इसके अंदर अब हम ऐड कर देंगे यहाँ पर एक किलो के करीब हमने इसके अंदर डाली है बूरा। बूरा डाल देने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विड फॉर्म के अंदर आ जाता है। तो इस स्टेज में हम गैस को ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि जो मावा होता है ये जैसे जैसे ठंडा होगा तो ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने मावा के अंदर यहाँ पे ऐड कर दिया है ड्राई फ्रूट्स और साथ में हमने जो तिल को भुना था उसको भी हमने यहाँ पर ऐड कर दिया। तो इस तरीके से हम यहाँ पर सभी इंग्रेडिएंट को चमचे की हेल्प से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। तो अभी हम इसके अंदर इसी तरीके से इसको मिक्स करेंगे और जब तक ठंडा नहीं हो जाता तब तक हम इसके लड्डू नहीं बनाएंगे। तो इसको ठंडा करना बहुत ही आसान है। इसको हम किचन काउंटर पे पाँच से दस मिनट के लिए रखेंगे। इतने में ये जो मावा है जल्दी से हमारा ठंडा हो जाता है। वैसे भी अभी ठंड का टाइम है तो ये बहुत जल्दी इसको ठंडा हो जाने में टाइम नहीं लगता। तो इस तरीके से हम इसके लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। और लड्डू बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये झटपट से बन के तैयार हो जाते हैं।
तो तिल के लड्डू की रेसिपी आप इस बार ज़रूर बनाएँ और आप सभी को हैप्पी लोहड़ी और साथ में हैप्पी मकर संक्रांति। तो आज की वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर करें। आपको आज की वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। अगर आपको मेरे साथ जुड़ना है तो आप इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।